Hello everyone, welcome in this session of English teaching. अंग्रेजी शिक्षण के सत्र में हम लोग क्लास 11th का fourth chapter landscape of the soul, जिसको नेथाली टुअराय ने लिखा है, इसके थर्ड पार्ट को पढ़ने जा रहे हैं। अगर इसके पहले के दो पार्ट को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ा है, जाकर पढ़ लें। आइए देखें landscape of the soul, आत्मा की भू आकृति। कहा this concept is expressed as a sansui. Concept means विचार, विचारधारा। तो इस विचार को सनसुई के रूप में व्यक्त किया गया है। Literary mountain water which used together represent the word landscape. <coughs> तो शाब्दिक अर्थ पर्वतीय जल, माउंटेन वाटर पर्वतीय जल, which used together represent the word landscape, जो साथ साथ भूदृश्य शब्द प्रदर्शित करने के लिए भी प्रयोग होता है। More than two elements of an image, तो एक छवि के दो से अधिक तत्व हैं। More than two elements, elements means तत्व, ऑफ एन <coughs> इमेज, तो एक ही छवि, एक ही इमेज के दो, दो तत्व से अधिक तत्व हैं। These represent two complementary poles, ये दो पूरक ध्रुव की ओर पहुंचाते हैं। तो these represent two complementary poles, poles means ध्रुव, reflecting the diverse view of the universe. तो ये दो पूरक ध्रुव की ओर पहुंचाते हैं। यह स्थिर है, उष्ण है और धूप में सूखा है।
ये ब्रह्मांड के दाओवादी विचार को प्रतिबिंबित करते हैं। रिफ्लेक्टिंग द डाइवोसिस, डायोइस्ट, दाओवादी व्यू विचारधारा, रिफ्लेक्टिंग मीन्स प्रतिबिंबित करते हैं, या ऑफ द यूनिवर्स, ये ब्रह्मांड के दाओवादी विचार <coughs> को प्रतिबिंबित करते हैं। द माउंटेन इज यंग, पर्वत यंग है। Reaching vertical, vertically towards heaven, तो यह ऊर्ध्वाधर रूप से आकाश की ओर पहुँचता है। स्टेबली वार्म, स्टेबल है, स्थिर है, वार्म उष्ण है, and dry in the sun, और धूप में सूखा है। <coughs> सॉरी, वाइल जबकि द वाटर इज इन, जबकि जल इन है, horizontal and resting on the earth, यह क्षितिज के समांतर है, हॉरिजेंटल है, एंड रेस्टिंग ऑन अर्थ, और पृथ्वी पर आराम करता है। फ्लूइड, मॉइस्ट एंड कूल, तो आसानी से बहने वाला है, फ्लूइड है, मॉइस्ट आर्द्र है, गीला है, नम है, और कूल शीतल है। द इंटरेक्शन ऑफ इन, इनकी पारस्परिक क्रिया, इंटरेक्शन मीन्स पारस्परिक, पारस्परिक क्रिया। द रिसेप्टिव ग्राही है, एबल टू रिसीव है, receptive means able to receive, ग्राही, ग्रहण करने योग्य। Feminine aspect of universal energy, ब्रह्मांड की ऊर्जा का नारी रूप है। And its counterpart young, और उसका प्रतिपक्ष यंग सक्रिय है, एक्टिव सक्रिय है, एंड मैस्कुलाइन और नर रूप है, मैस्कुलिन नर रूप है। Is of course a fundamental notion of Taoism, यह यथार्थ में डायोस्म का मौलिक विचार है। What is often overlooked is an essential third element, तो एक तीसरे आवश्यक तत्व की अनदेखी की जाती है, वह <coughs> एंड इट्स Is of course a fundamental notion of Taoism. तो एक जो मौलिक विचार है डायोस्म का। What is often overlooked is an essential third element. एक जो तीसरे आवश्यक तत्व की अनदेखी की जाती है, the middle void where the where their interaction, वह मध्य रिक्त स्थान, मिडिल मध्य, वाइड रिक्त, वेयर द इंटरेक्शन जहाँ पारस्परिक क्रिया टेक्स प्लेस स्थान लेती है, पारस्परिक क्रिया होती है। This can be compared with the yogic practice of pranayama. तो इसकी तुलना प्राणायाम के योगाभ्यास से की जा सकती है। This can be compared, इसकी तुलना की जा सकती है with the yogic practice of pranayama. Breathe in, श्वास अंदर लो, रिटेन रोको, ब्रीथ आउट बाहर निकालो, श्वास अंदर लो, रोको और बाहर निकालो। Breathe in, retain, breathe out, बाहर निकालो। The suspension of breath is the void, तो बाहर निकालो, श्वास का निलंबन वाइड है, रिक्त स्थान है। The suspension of breath is void, रिक्त स्थान है। वेयर मेडिटेशन अकर्स, जहाँ चिंतन मनन होता है, मेडिटेशन ध्यान होता है, चिंतन मनन होता है। The middle void is of the white, तो मध्य रिक्त स्थान आवश्यक है। Unpainted space in Chinese landscape, तो मध्य रिक्त स्थान आवश्यक है, इसके बिना कुछ नहीं हो सकता। अतः चीनी दृश्यावली में सफेद अचित्रित स्थान का महत्व है। Unpainted space in Chinese landscape. This is also where man finds a fundamental role. तो यह वह स्थान है जहाँ मानव मौलिक भूमिका प्राप्त करता है, एक फंडामेंटल रोल प्राप्त करता है, मौलिक भूमिका प्राप्त करता है। In that space between heaven and earth. तो आकाश और पृथ्वी के बीच में वह ब्रह्मांड में स्थान प्राप्त करता है। He becomes the conduit of communication between both poles of the universe. वह ब्रह्मांड के दोनों पोलों, दोनों ध्रुवों के बीच संपर्क स्थापित करने का माध्यम है। His presence is essential, उसकी उपस्थिति आवश्यक है। Even if it's only suggested, तो कहा यद्यपि यह केवल यह बताया गया है तो भी far from being lost और oppressed by the lofty peaks, तो भी खो जाने या ऊंचे शिखरों द्वारा दबा दिए जाने से दूर। He is in Francois Francois Cheng wonderful expression the eye of the landscape. तो फ्रैंकोइस चेंज चेंग की आश्चर्यजनक अभिव्यक्ति में वह दृश्यावली का नेत्र है। आई ऑफ द लैंडस्केप नेत्र है, आई मीन्स नेत्र है, लैंडस्केप दृश्यावली का, भूदृश्य का। उम्मीद करता हूँ कि ये हिंदी एक्सप्लेनेशन चैप्टर को समझने में कुछ मददगार साबित होगा आपके लिए। Thanks for watching.